प्रेंटों में आया हूँ अभी नएक वीडियो के साथ अभी जारे अपन पूर अंदर पॉर्ट यह सासवर रोड है हम पुने से आये हैं और यह बोबदेव घाट है अभी घाट लगेंगा आगे बोबदेव घाट है को पहाड पर चड़ना पड़ेंगा अपने को विचलते उदर आख लिए बोबदेव नए बोबदेव जाट है को विचलते उनक्त वाट लगेंगा इड़ना पॉर्ट झाल झाल वह जो रोड दिख रहा है आपको वह आसे आये थे और यह पुरा घाट सेक्षान है और यह बन एक किलो मेटर की एक किलो मेटर लंबा होगा और वह यह पुने सीटे देखो आप यह अले रस्ते से आये थे और यह जेजूरी वाला रोड़े सीधा और अपने कोई इधर जाना है अब है तो यह चामली गाव है गर आप पुने से आते हो तो चामली गाव से राइट टन लेना पड़ता है यह आले रोड़ से आये थे और यह पूर अंदर किल्ले का डारेक्शन है देखो आप अपने कोई इधर जाना है अब है हेलो हाई नमस्ते तो मैं आया हूँ पूर अंदर किल्ले पे जो कि संबा जी महाराज का जन्मस्तान है तो यह मिल्टरी के आम में देखो आर्मी ट्रेनिंग एरिया यहां पर वीड़ाट परमिशा अंदर जाने नहीं देते तो देखो वहाँ से आये थे वहाँ से एंट्री है टोकन निकाल दी है अपने और यहां से भी जाएंगे यहां ज्यादा विजबिलिटी है उसके गारण कुछ दिखाई नहीं देखो यह जो आपको दिख रही है यह पुरा ना खंडर जैसा है बाके कुछ नहीं अंदर वीजबिलिटी कारण कुछ दिख रहा नहीं है बसे मैं आपको अंदर लिजाता हाँ अभी पूरा खाली है देखो पूरा खाली है यहांका यह किल्ला समुधर तल से करीबन साड़ी चार हजार फिट के उचाई पर है यह किल्ला पूर्णी से करीबन बचास किलोमेटर के दूरी पर है मुरारबाजी देश पांडे का स्टाचु देखो आप यहाँ पर भारत का नक्षय बनाया है इसके बगल में चोटा सा फॉर्ट है यह भी खाली है देखो यहाँ धर्माविट चत्रपदी संबाजी महाराज का जन्मस्तान है यह वाला जो रोड है वो किल्ली तरब जाता है और आगे में आपको प्लेश दिख रहा होगा वहाँ पर मोबाइल जमा करते हैं मोबाइल अलव नहीं है उदर में अभी चलते हैं इदर और यह चत्रपदी संबाजी महाराज पुतला वंदन्स तड़ करें इत्यासिक वास्तुचे जतन हाच अनमुल ठेवा तो यह है चत्रपदी संबाजी महाराज का उद्ध्यान देखो छोटा सा है संबाजी महाराज का स्टाचू है और अब जा रहे हैं म्यूजियम तरफ आगे में म्यूजियम है म्यूजियम दिखा था आपको और यह पद्मावत तला पद्मावत तला है छोटा सा छोटा सा फाउंटेन लगाया है वापे देखो वह जो आपको लाल कलर का दिकरा है वह म्यूजियम है अब जा रहे है उदर तो यह चत्रपदी सिवाजी महाराश की मूर्ती है देखो आप एक जून उन्नीस सव सइसाट पूर्ना जील परिसाद ही हुए मिनिस्ट्री अब गवर्मेंट महाराश्टा गवर्मेंट के अंडर में आती है देखो इदर से आये थे यह मूर्ती है और यह एक म्यूजियम है अभी जलते हैं इदर तो यह छत्रपती संबाजी महाराश वंदन स्तवड़े देखो आप अभी चलते हैं अंदर कि यह दो दर्बा एंट्री के टाइम मिलते हैं आपको कि अंदर कि यह दो दो आपको कि अंदर कर दो कर दो कर दो कर दो आज के लिए बस इतना वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताना वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, सेर, कमेंट और नए होतो चानल को सब्सक्राइब करें मिलते अगले वीडियो में तब दिकले धन्यवाद